1910 में एडवर्ड सेवन की मृत्यु के बाद जॉर्ज फिफ्थ इंग्लैंड के राजा बने। राजा बनने के अगले ही साल साल 1911 में वो अपनी पत्नी के साथ इंडिया आए। किंग जॉर्ज और उनकी वाइफ Queen Mary की शान में दिल्ली में एक दरबार लगाया गया, जहां उनकी ताजपोशी की गई as emperor and empress of India. इस दरबार में जॉर्ज फिफ्थ ने जो क्राउन पहना था उसे इंपीरियल क्राउन ऑफ इंडिया कहा जाता है, जिसमें 6000 से भी ज़्यादा बेशकीमती डायमंड्स, रूबीज़ और एमराल्ड जड़े हुए थे। इस दरबार में इंडिया के सभी प्रिंसली स्टेट्स के राजा, उनके नोबल्स और दूसरे बड़े-बड़े लोग हाजिर हुए थे किंग जॉर्ज को बधाई देने के लिए और उनके प्रति आभार प्रकट करने के लिए। आप इस फ्रेम में हैदराबाद के नवाब को देख सकते हैं। He is paying his gratitude and obeisance to King George fifth. इस दरबार में किंग जॉर्ज फिफ्थ ने दो बड़े अनाउंसमेंट भी किए। पहला, annulment of partition of Bengal, यानी 1905 में जो बंगाल पार्टीशन कर दिया गया था, अब उसे खारिज किया जा रहा था। इसके अलावा दूसरा बड़ा अनाउंसमेंट था Capital Shift करने को लेकर। अब Calcutta की जगह दिल्ली को राजधानी बनाया जा रहा था। इस दिल्ली दरबार के अगले दिन रॉयल कपल ने लाल किले की बालकनी विंडो से आम जनता को दर्शन दिए। ये एक मुगल ट्रेडिशन था जो अब किंग जॉर्ज फिफ्थ फॉलो कर रहे थे। इन्हें देखने के लिए लाल किले के पास बहुत बड़ी तादाद में लोग जमा हुए। अराउंड 5 लाख लोग अपने राजा और उनकी रानी को देखने और बधाई देने के उद्देश्य से यहाँ पहुँचे थे। इंडियन नेशनल कांग्रेस ने इस पूरे इवेंट को और इसमें हुए फिजूल खर्च को Congress Session 1911 में कंडेम करते हुए एक रेजोल्यूशन पास किया। कांग्रेस का 1911 का सेशन Calcutta में हुआ था और दिल्ली दरबार के दौरान किंग जॉर्ज और उनकी वाइफ ने जो पोशाक पहनी थी वो आज भी राष्ट्रपति भवन के म्यूजियम में देखी जा सकती है। तो ये था दिल्ली दरबार ऑफ 1911। इंडिया की हिस्ट्री और INDIAN POLITY को डिटेल में समझने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.